Hi everyone, you are watching Maa Adishakti meditation kendra. मेरा नाम है उदित और मेरे चैनल में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने aura के 12 लेयर्स को कैसे कंप्लीट कर सकते हो, यानी कि आप अपने aura के, अपने आभा मंडल में कहूंगा आपका छोटा सा, आप कैसे इसकी 12 की 12 परतों को, गोलों को, लेयर्स को बना सकते हो, और aura लॉक कैसे होता है, या फिर 12 बनाने का क्या महत्व है, क्या इंपॉर्टेंस होती है, क्या आप नेगेटिविटी से हमेशा के लिए बच सकते हो या नहीं, और क्या एक बारी बनाने के बाद छुट्टी जिंदगी भर के लिए, इन सारी चीजों के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं आज। मेक श्योर अगर आप मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। नाउ लेट्स सी, देखो मैं आपको समझाता हूँ। हर इंसान का aura होता है, ठीक है। हर किसी का aura कैसे बना है, अलग-अलग तरीकों से बन सकता है, सारे तरीकों के बारे में भी हम बात करेंगे। फिलहाल मैं आपको समझाऊं तो हमारे 12 गोले होते हैं, है ना। नाउ aura लॉक कब होता है? एक तो जब हमारे 3 गोले बन जाते हैं तो पहला लॉक लगता है, और जैसे ही 12 गोले बन जाएंगे फिर दूसरा लॉक लग जाएगा। दोनों लॉक लगते ही आप एकदम प्रोटेक्टेड हो गए, राइट। नाउ देखो ये बनता कैसा है aura। सबसे पहले तो जो लोग जाप करते हैं ना, जैसे सपोज जब मैंने स्पिरिचुअलिटी में आना शुरू किया था तब मेरा aura एकदम बकवास था, टू बी वेरी ऑनेस्ट। जब मैंने चेक करवाया था तो मेरा एज सच कोई aura ही नहीं था और एकदम बेकार था। लेकिन उन्होंने मुझे प्रोसेस समझाया, जैसे कि आप aura कैसे बनाओगे, जैसे कि मैं आप लोगों को समझाता हूँ, आप मेडिटेशन करके aura बना सकते हो। जो लोग सिर्फ चालीसा का पाठ भी करते हैं, हनुमान चालीसा, दुर्गा चालीसा, शिव चालीसा, या फिर जो लोग मैं कहूंगा भगवान की भक्ति में भी लीन रहते हैं, जो लोग सिर्फ भगवान की मूर्ति को ही देखकर खुश होते हैं और जिनके मन में भाव बहुत अच्छा होता है, वो कुछ ना कुछ तो भगवान के लिए करते हैं। राम स्तुति पढ़ सकते हैं, कोई भी किताब पढ़ते हैं भगवान के लिए, या सिर्फ चालीसा ही कर देते हो, है ना, या मंदिर में जाके बार बार माथा टेकते हो, अरदास लगाते हो, हाथ जोड़कर आते हो, तो ऐसा करने से भी ना आपको एनर्जी मिलती है। जैसे कि हर एक प्रतिमा में भगवान की जो जागृत है उसमें एनर्जी है, और जब आप बार बार माथा टेकोगे तो वहां से आपको एनर्जी ट्रांसफर होती है, और जो aura होता है वो आपकी एनर्जी से बनता है, राइट। नाउ वो एनर्जी चाहे आप कहीं से भी लाओ, है ना, चाहे आप वो एनर्जी जाप से लाओ, ध्यान से लाओ, भगवान की भक्ति से लाओ, भाव से लाओ, मंदिर में जाने से लाओ, या कैसे भी लाओ। नाउ कैसे पता लगे कि आपके 12 गोले बन गए हैं? जब ना मेडिटेशन करते वक्त या फिर जनरली किसी भी अच्छी जगह जाते वक्त आपके रोंगटे खड़े होते हैं, है ना, और आपको चीजें महसूस हो जाती है, बहुत ही जल्दी अनुभव होने लग गए हैं और अब अनुभव बढ़ गए हैं और बहुत कुछ महसूस हो जाता है। इसका मतलब आपकी aura पूरे के पूरा कंप्लीट है और 12 की 12 लेयर्स का है, ठीक है। नाउ क्या होता है ना, कभी कभार aura कंप्लीट नहीं होता है लोगों का।
एंड वो गलत जगहों पे चले जाते हैं तो उनको नेगेटिविटी परेशान भी कर देती है। और जब आपका aura कंप्लीट होता है तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं होती, क्योंकि aura जाप की गर्मी से, एनर्जी से बना है या किसी और एनर्जी से बना है, भगवान की एनर्जी से बना है, तो वो बहुत मजबूत होता है और कोई भी नेगेटिविटी आपको फिर परेशान नहीं कर सकती। एग्जाम्पल्स दूंगा बहुत सारे। अभी समझते हैं कि 12 लगभग कंप्लीट होने के क्या लक्षण होते हैं, क्या एक्सपीरियंस आपको होते हैं। एक तो बार बार ना आपकी बॉडी के रोंगटे खड़े होना, जैसे कि आप जाप भी कर रहे हो और आप भगवान का कोई सॉन्ग सुन लेते हो, आपके रोंगटे खड़े हो जाते हैं। भगवान की स्तुति सुनने पर आपके रोंगटे खड़े हो जाते हैं, या फिर किसी मंदिर जाने पर, तो कहीं ना कहीं रोंगटे खड़े होना एक पॉजिटिव एनर्जी को एक्सप्लेन करता है, ठीक है। नाउ इसका भी एक नेगेटिव एस्पेक्ट भी होता है, बट अभी मैं सिर्फ आपको एक पॉजिटिविटी के बारे में ही बात करेंगे, हम पॉजिटिव जो इसका एस्पेक्ट है उसके बारे में बात करते हैं। नाउ पहला मैंने आपको बताया रोंगटे का खड़ा होना बार बार। दूसरी बात होती है बार बार ना स्वप्न दर्शन होना। जब आपको बार बार स्वप्न दर्शन होते हैं, कहीं ना कहीं आपका aura पॉजिटिविटी को अपने आसपास अट्रैक्ट करता है। जब आपका aura बहुत सुंदर होता है ना, जैसे कि किसी किसी के aura ब्लू कलर का होता है, किसी का रेड, किसी का ऑरेंज, किसी का व्हाइट होता है, किसी किसी के aura में ऐसे ना सितारे जैसे चमक हो रही, आ रही होती है, और किसी किसी का aura ऐसा लग रहा होता है जैसे कि फूल गिर रहे हैं, और किसी किसी के aura में बहुत तेज चमक होती है कि आप देख भी नहीं पाते हो, ऐसा लगता है स्टार्स चमक रहे हैं बहुत सारे, है ना, गोल्डन कलर के, व्हाइट कलर के, सिल्वर कलर के। किसी किसी का पिंकिश पिंकिश कलर का aura होता है, उसमें कुछ कुछ चीजें घूम रही होती है, बहुत सुंदर दिख रहा होता है, है ना, मंत्र घूमते हुए दिख रहे होते हैं। तो हर किसी का aura बहुत सुंदर होता है। मैंने बहुत सारे auras चेक किए हैं एंड काफी लोगों के मैंने देखे हैं auras बहुत प्योर होते हैं, बहुत अच्छे होते हैं, है ना। Now aura जब कंप्लीट हो जाता है ना, जैसे आपने 12 के 12 गोले अपने aura कंप्लीट कर लिया, क्या अब ये aura जो है आपके 12 लेयर्स का, ये कभी खराब नहीं होगा? अब आप सारी चीजें छोड़ के बैठ सकते हो? ऐसा नहीं होता है। जैसे कि सपोज आपने अपना 12 लेयर्स का aura बना लिया है, अब क्या होगा, अब आपने अगर मेडिटेशन छोड़ दोगी तो वो aura तो वहीं का वहीं रहेगा, लेकिन सपोज आप किसी गलत जगह पे चले गए या फिर आप रास्ते पे भी घूम रहे हो और कोई नेगेटिविटी आपके ऊपर अटैक करती है, तो ज्यादा से ज्यादा वो आपके एक गोले को, दो गोले को, या कोई बहुत एनर्जेटिक होगी तो तीन गोले को इफेक्ट कर देगी, है ना, आपको परेशान करने के लिए 1 2 3, ज्यादा से ज्यादा तीन गोले को इफेक्ट किया। लेकिन अगर आप उन री, उन गोलों को दोबारा से नहीं बनाओगे, जाप से दोबारा से नहीं बिल्डअप किया, तो वो दोबारा से रेस्ट लेके आएगी, फिर तीन गोले खराब करेगी, फिर करेगी। तो ऐसे करते करते वो आपका एकदम aura खत्म कर सकती है। या फिर आप खुद गलत बोलकर, गलत काम कर कर, है ना, कुछ भी गलत करके अपने aura को खुद भी इफेक्ट करते हो, है ना।
अब जैसे कि लोग बोलते हैं कि देखो हम तो माँ काली की पूजा करते हैं और हम तो लोगों को गुस्सा आता है हमारे को जब भी कोई गलत बात करता है, तो क्या हमारा aura खराब होगा? देखो समझाने के अलग-अलग तरीके होते हैं, है ना? अगर आप प्यार से भी समझा दोगे तो भी वही बात होगी, है ना? आप गुस्से से भी समझा सकते हो, लेकिन बात ये करती है कि आप जो बोल रहे हो उसमें सच्चाई है या नहीं, या वो सही तरीका है या नहीं। तो सारी चीजों को देखकर आपका aura खराब या ठीक रहता है। तो जनरली मैं लोगों को यही राय देता हूँ कि आप पॉजिटिव सोचें, पॉजिटिव रहें एंड रेगुलरली कम से कम आप तीन, पांच, ग्यारह माला तो जाप करें कम से कम। अदरवाइज आप ध्यान करें, मेडिटेशन करें, आंखें बंद कर कर आप अपने इष्ट की फोटो को ही देख सकते हो या फिर शिव जी को गल जल चढ़ा कर आ सकते हो। आप कुछ भी कर सकते हो, बहुत सारी चीजें हैं अपने aura को स्ट्रॉन्ग करने के लिए। सूर्य भगवान को जल चढ़ाने से, सुबह सुबह उनको अर्घ देने से सबसे ज्यादा aura स्ट्रांग होता है आपका, क्योंकि वो एक तो जागृत देवता है और उनकी किरणें हमेशा आपके ऊपर रहती है, है ना? तो उनको जल चढ़ाने से आपका aura बहुत मजबूत होता है। सूर्य भगवान की कृपा से आपका aura बहुत मजबूत होता है। आप और आपकी एनर्जी बहुत पावरफुल होती है। तो सूर्य भगवान को नमस्कार जरूर करा करें। साथ ही में नेगेटिविटी से बचने के और भी बहुत रीजंस होते हैं, है ना? आप अपने घर के बाद ओम लगा सकते हो, पंचमुखी हनुमान जी की फोटो लगा सकते हो, है ना? या फिर आप चाहो तो उनका वो भी आता है एक बना हुआ, स्पेशली घर के बाहर लगाने के लिए, वो लगा सकते हो, उनको जागृत कर सकते हो। अलग-अलग प्रोसेस, अलग-अलग चीजें होती हैं, आप बहुत सारी चीजें परफॉर्म कर सकते हो। नाउ जैसे कि मैं अभी ऑरे की बात करी, बहुत सारे लक्षण बताए, है ना? आपको बार-बार स्वप्न दर्शन का होना, आपकी बॉडी के रोंगटे खड़े होना, और भी कुछ एक्सपीरियंसेस होते हैं, जैसे कि जब आपको चीजें महसूस होने लग जाती हैं, आप कहीं जा रहे हो और आपको अंदर से एक फीलिंग सी आ रही है कि यहाँ कुछ गलत है या यहाँ कुछ अच्छा है, कुछ पॉजिटिव है, ये भी आपके aura को दर्शाता है। कभी-कभार आप कभी-कभार आप नोटिस करोगे कि जब कोई इंसान आपके aura में आएगा ना, तो उसे कभी-कभार बार-बार उबासी आएंगी या फिर नेगेटिव लोगों को आपके पास आने में अच्छा नहीं लगेगा। क्यों? क्योंकि आप एक बहुत पॉजिटिव इंसान हैं और जब आपका aura फैलता है आसपास तो लोगों को प्रॉब्लम होती है, है ना? और उन्हें प्रॉब्लम क्यों होगी? क्योंकि आप बहुत पॉजिटिव हो, आपके आसपास पॉजिटिव एनर्जी है और उसकी नेगेटिविटी को दिक्कत होगी तो उसके वो उस ह्यूमन को यानी उस इंसान को भी दिक्कत पहुंचाएगी। तो बहुत सारी चीजें होती हैं, सोच समझ के आपको डिसीजन लेना होता है, है ना? नाउ क्या होता है ना, जैसे कि अभी मैंने किसी की चेकिंग की थी, um, शायद मैंने ये चीज आपसे पहले डिस्कस भी करी हो कि उनके लगभग 12 लेयर्स थे, लेकिन कुछ टाइम बाद उन्होंने उनके जब मैंने लेयर्स चेक करा अराउंड एक से दो वीक बाद, तो उनके लेयर्स अब 12 से 11 हो गए। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि उन्होंने अपना जाप नहीं किया था एक वीक तक किसी प्रॉब्लम की वजह से, एंड पूरे एक वीक में उनका एक सर्कल कम हो गया।
नाउ वो स्टेबल रहना चाहिए, कम क्यों हुआ, है ना? क्योंकि उन्होंने बताया था कि उन, उन्होंने हो सकता है काफी गलत चीजें करी हो, जैसे कि बीच में उन्होंने लड़ाई कर ली थी किसी से, जाप भी नहीं किया, और कुछ नेगेटिव एनर्जी की वजह से भी उनके कम से कम एक से 1.5 तक उनका aura डिक्रीज हो गया था। तो aura डिक्रीज भी हो सकता है। इसके लिए आपको अच्छे से जाप करना पड़ेगा, अपने बॉडी को स्ट्रांग रखना पड़ेगा, अपनी सोच को भी स्ट्रांग रखना पड़ेगा, है ना। सबसे पहले तो ना नेगेटिविटी हमेशा आपका माइंड कंट्रोल करती है। आपको पॉजिटिव रहना है, मन में यही सोचना है कि मेरी एनर्जी मेरे साथ है एंड मुझे कुछ भी नहीं हो सकता है। ऐसा सोचने से ही आपकी, आपको कॉन्फिडेंस मिलता है, आपके एनर्जी को कॉन्फिडेंस मिलता है, एंड नेगेटिव एनर्जी हमेशा आपसे डरेगी। तो हमेशा पॉजिटिव रहें, कूल डाउन रहें, काम रहें और अच्छे से व्यवहार करें, जिससे आपका aura और आपके आसपास जो लोग रह रहे हैं सब लोग खुश रहें एंड एक चेहरे पे मुस्कान रहनी चाहिए। जिन लोगों का aura बहुत सुंदर होता है ना, उनके फेस से आप पता लगा सकते हो कि कितना अट्रैक्टिव है, कितना प्यारा है, सुनने में कितना अच्छा लगता है उनको, और वो एकदम मतलब आपको ऐसा लगेगा कि जैसे बहुत अच्छे इंसान से आप बात कर रहे हो। कभी भी ऐसा किसी के साथ आपको महसूस होता है, इनका, इसका मतलब है उनका aura बहुत अच्छा है एंड उनका aura बहुत पावरफुल है। I hope मैं आपको चीजों को समझा पा रहा हूँ। एंड अगर आप मेरे साथ मेडिटेशन की क्लासेस लेना चाहते हो तो मेरा नंबर पर आप व्हाट्सएप कर सकते हो। I know मैं रिप्लाई देने में थोड़ा सा लेट हो जाता हूँ, बट कल से मैं रेगुलर हूँ बिल्कुल, क्योंकि थोड़ा सा प्रॉब्लम की वजह से मैं बिजी चल रहा था, बट आज से मैं सब लोगों को रिप्लाई देने वाला हूँ एंड अच्छे से सारी बातें करेंगे हम लोग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai mata di आप सभी लोगों को।